क्वेश्चन का मैं आपको आंसर बताता हूँ। देखो तुम लोगों ने अपने आंसर बताए क्या? चलो सारे बच्चे अलग अलग बता रहे हैं, कोई ए कह रहा है, कोई डी कह रहा है, कोई बी कह रहा है। चलो बढ़िया, देखो शुरू करते हैं। The king is said to be thought immortal. अब यहाँ पे एक चीज देखना सारे बच्चे, जैसे हमने क्या किया, इस सैड वर्ब पैसिव में लिखी, सब्जेक्ट किंग को बना दिया, और इस पैसिव वर्ब के बाद में हमने टू बी थॉट हिमसेल्फ लिख दिया। ठीक, अभी जो टू बी थॉट हमने लिखे ना, ये भी वर्ब पैसिव में है। अच्छा, सारे बच्चे बात जानते होंगे कि जब भी हम कभी किसी मेन वर्ब के बाद में कोई नॉन फाइनाइट वर्ब लिखते हैं तो वो जो मेन वर्ब का सब्जेक्ट होता है वही उस नॉन फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट हो जाता है। तो कहने का मतलब ये जो किंग है वही सैड वर्ब का और वही टू बी थॉट वर्ब का, दोनों का सब्जेक्ट है। अब चलो किंग के साथ हमने सैड वर्ब पैसिव वॉइस में लिख रखी है, ठीक है, क्योंकि किंग ऐसा नहीं कहता था, लोग किंग के बारे में कहते थे, तो इस सैड वर्ब जो हमने पैसिव वॉइस में लिख रखी है सही है। लेकिन जो टू बी थॉट वर्ब हमने पैसिव वॉइस में लिख दिया गलत है। क्यों? क्योंकि जो किंग है वही सोचने का काम करता था, ऐसा किंग मानता था कि वो इमॉर्टल है, दूसरे नहीं मानते थे। तो ये जो टू बी थॉट वर्ब हमने किंग के साथ पैसिव वॉइस में लिख दिया गलत हो गया, इसका मीनिंग बदल गया। इसका मतलब हो गया कि राजा के बारे में सोचा जाता था, नहीं राजा खुद सोचता था खुद को इमॉर्टल, तो इसका मीनिंग बदल गया, इसलिए ऑप्शन गलत हो गया। दूसरे पे आ जाते हैं। दूसरे में लिखा हुआ है people say that the king was thought to be immortal, इसमें भी वही दिक्कत हो गई। अब देखो यहाँ पे थॉट वर्ब लिखी है एक्टिव वॉइस में, सब्जेक्ट है किंग, यहाँ पे हमने वर्ब कर दी पैसिव वॉइस में, सब्जेक्ट चेंज किया नहीं, सब्जेक्ट चेंज नहीं करोगे तो मीनिंग बदल जाएगा, ये भी गलत हो गया। ठीक, the king was said to think himself immortal, the king is said to have thought immortal. अब देखो यहाँ पे हमने कहा the king is said to have thought immortal, king के बारे में ऐसा कहा जाता है, ठीक है, कि वो खुद को इमॉर्टल मान चुका है। टू हैव थॉट अगर हम लिख देंगे ना तो इसका मतलब ये काम पहले हो चुका है, लेकिन ये पहले नहीं हुआ। ठीक, लोग कहते हैं राजा के बारे में आज, ठीक है, कि राजा ऐसा मानता था, लेकिन वो जो मानता था वो उस समय की ही सच्चाई है और उसको हमें इन्फिनिटिव फॉर्म में लिखना चाहिए था, परफेक्ट इन्फिनिटिव लिख दिया, ये भी गलत हो गया। परफेक्ट इन्फिनिटिव का यूज हम करते हैं ऐसे एक्शंस के लिए जो उस समय जब हम उनके बारे में बात कर रहे हैं वो पहले ही हो चुके हों। द किंग वॉज सैड, एक मिनट एक मिनट, यही सही होगा बच्चे, ध्यान नहीं दिया, अच्छा ये पास्ट है, यहाँ पे थॉट लिखा हुआ, एक मिनट एक मिनट, मेरे से गलती हो गई, माई मिस्टेक, हाँ, मेरे से गलती हो गई, मैंने ध्यान नहीं दिया। यहाँ पे से है प्रेजेंट टेंस, यहाँ पे थॉट है पास्ट टेंस। अच्छा तो ये पहले का एक्शन ही है, सही है, तो ये प्रेजेंट टेंस है, ये पास्ट टेंस है, तो ये तो प्रेजेंट टेंस में हमने पैसिव बना दिया, सही है। ये इन्फिनिटिव जो था वो पास्ट का एक्शन था, पास्ट का एक्शन का होने का मतलब वो मेन वर्ब से पहले का एक्शन था, तो उसको हमें परफेक्ट इन्फिनिटिव फॉर्म में लिखना पड़ेगा। लो यही सही था, इसी को मैं गलत समझ रहा था, तो ये सही होगा और ये वाला गलत हो गया। ये तो गलत होने का साफ दिख रहा है रीजन, यहाँ पे से लिखा हुआ है, प्रेजेंट टेंस है, तो हमें पता है एक्टिव पैसिव में वॉइस चेंज होती नहीं है, वॉइस चेंज होती नहीं है, तो जब से का आप वॉइस चेंज करोगे तो इस साइड होगा, यहाँ पे वॉज साइड लिखा हुआ तो ये गलत हो गया, तो आंसर है डी। तो खैर चाहे समझ में आया चाहे नहीं समझ में आया, लेकिन जिन बच्चों ने डी आंसर बताया था उनका सही है, जिन बच्चों ने डी ऑप्शन बताया था आंसर उनका सही है। अब ये जो क्वेश्चन है इस पे बेस्ड मैं आपको दो क्वेश्चन करवाना चाहता हूँ, केवल दो। सारे बच्चे एक बार आंसर बताएंगे। एक क्वेश्चन मैंने लिखा, he believes that they, he believes that they work hard, ठीक है। ये थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, टेढ़ा हो जाएगा। वॉइस में पढ़ा रखे हैं, वॉइस के क्लासेस में सारे क्वेश्चंस पढ़ा रखे हैं, थोड़ा सा हल्के क्वेश्चन रख के समझा देता हूँ। कॉन्सेप्ट हमें समझना है basically. Everyone believes that I pay his bills, ठीक है। और दूसरा, everyone believes that I paid his bills. ये दो क्वेश्चंस हैं और इनका ना हमें वॉइस सेंस करना है। एक बार अपने आप देखो तो सारे लोग, ये वीडियो किस सेक्शन में सेव होगी बाद में देखनी हो, ये दुरानी सर से पूछ लेना, मुझे पता नहीं है, सही बताऊं तो, तो मुझे ये ऐप के बारे में ना ये तकनीकी चीज़ें मुझे कई बार क्लियर नहीं होती, तो मुझे सही में पता नहीं है। दुरानी सर से एक बार पूछ लेना, वो आपको क्लियर कर देंगे। व्हाट्सअप करके पूछ लिया करो सर से, मैसेज वैसेज कर लिया करो सर को दिन में एक दो बार। Everyone believes that I pay his bills. अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ये वर्ब लिखी है बिलीव प्रेजेंट टेंस में और ये वर्ब लिखी है पे प्रेजेंट टेंस में, ठीक है, जिस पे हमें ध्यान रखना है। यहाँ पे बिलीव्स वर्ब लिखी है प्रेजेंट टेंस में, लेकिन पेड वर्ब लिखी है पास्ट टेंस में। तो जब हम इन, इन दोनों सेंटेंसेस का पैसिव बनाएंगे तो ये जो पे वर्ब है ना, इसको हम क्या करेंगे, इन्फिनेटिव में चेंज करेंगे। अब होगा क्या कि अगर जो हमारी मेन वर्ब है और जिस वर्ब को हम इन्फिनेटिव बना रहे हैं वो इन्फिनेटिव वाली वर्ब इससे पहले का एक्शन होगी तो उसे परफेक्ट फॉर्म में लिखना पड़ेगा। परफेक्ट फॉर्म का मतलब यह है कि इसका तो हम पैसिव ऐसे बनाएंगे, I am believed to pay, I am believed to pay his bills, I am believed to pay his bills, क्योंकि यहाँ पे ये जो बिलीव वर्ब है वो भी प्रेजेंट में है और जो पे वर्ब जिसे हम इन्फिनेटिव बना रहे हैं वो भी प्रेजेंट में है, तो हमने सिंपल इन्फिनेटिव लिख दिया टू पे हिज बिल्स। अब यहाँ पे आ जाते हैं, I am believed, I am believed, ठीक है। अब देखो ये जो बिलीव वर्ब है ये प्रेजेंट टेंस में, तो इसका हमने लिख दिया एम बिलीव्ड, लेकिन जिस वर्ब को हम इन्फिनेटिव बनाने जा रहे हैं वो वर्ब है पास्ट टेंस में। पास्ट टेंस का मतलब है प्रेजेंट से पहले हुआ एक्शन, तो ये वर्ब जिसको हम इन्फिनेटिव बनाएंगे वो मेन वर्ब वाले एक्शन से पहले का एक्शन है। तो अगर वो पहले का एक्शन है तो जब हम उसे इन्फिनेटिव बनाएंगे तो परफेक्ट फॉर्म में लिखेंगे I am believed to have paid, I am believed to have paid his bills. यही बात वहां पर मैंने क्वेश्चन देखा नहीं और मेरे से मिस हो गई कि यहाँ पर ये जो से वर्ब है ये प्रेजेंट टेंस में, लेकिन जो थॉट वर्ब है पास्ट टेंस में, तो जब हम इसे इन्फिनेटिव बनाएंगे तो परफेक्ट इन्फिनेटिव लिखना पड़ेगा टू हैव थॉट। चलो अगले पे आ जाओ, नेक्स्ट का आंसर बताओ।